Hello students, welcome back to my channel. Students, आज के वीडियो में हम अपना chapter-Instead of the war drum जो है उसका सेकंड पार्ट कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोगों ने पढ़ लिया था कि अशोक जो थे उनको देवनाम पियदासी के नाम से जाना जाता था, बट अशोक जो थे वो हमेशा से ऐसे नहीं थे। उससे पहले जब अशोक यंग थे तो उनको निक नेम उनका था चंड अशोक। तो वो नेम क्यों था या वो चेंज कैसे हुए, बाकी सब चीज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। As a young child, Ashoka had a skin disease that made him unpleasant to look at. जब ये अशोक छोटे थे तो उनको स्किन का एक डिजीज था, बीमारी था, जो उनको देखने में भी मतलब कि अनप्लीजेंट, मतलब वो बुरे दिखते थे। His father Bindusara did not like him very much. उसके जो पिता बिंदुसार थे वो उसको बिल्कुल भी पसंद, मतलब ज्यादा पसंद नहीं करते थे। So Ashoka decided to prove himself. तो अशोक ने क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने आप को प्रूव करेंगे। He become a fearless warrior. वो एक निडर योद्धा बन गए। Eventually his father began to value him as a soldier and a status man. और जैसे जैसे मतलब वो इतने अच्छे योद्धा बन गए तो उनके पापा ने भी उनको जो है वैल्यू करना शुरू कर दिया, मानना शुरू कर दिया, एक सोल्जर के तौर पर भी और एक स्टेटस मैन के तौर पर भी। Bindusara made Ashoka the governor of a far off prince province. दूर का एक प्रोविंस जो था वहां का गवर्नर बना दिए गए अशोका बिंदुसार के द्वारा। The prince also led small wars in the distant part of the kingdom. अब वो जो राजकुमार थे उनके पास अपना प्रोविंस तो था ही, अपना किंगडम तो था ही, साथ साथ के जितने भी डिस्टेंट मतलब दूर के थोड़े बहुत पार्ट्स जो होते थे ना, वो अपने राज्य में मिलाने के लिए वॉर्स छोटी छोटी युद्ध करते रहते थे, यानी लड़ाइयां लड़ते रहते थे। आफ्टर बिंदुसारा डाइड, जब बिंदुसार मर गए, Ashoka declare himself to be the new king. Ashoka ने अपने आप को नया राजा घोषित कर दिया। However, Ashoka's older brothers wanted the throne for himself. Ashok के जो छोटे भाई थे उनको अपने लिए वो सिंहासन चाहिए था। This led to a two years war of succession. अब क्या हुआ, दो साल लग गए, लड़ाई होती रही, ठीक है। In which Ashoka defeated his brother and became king Ashoka. इसमें अशोक ने अपने भाइयों से लड़ाई लड़ी और वो उन्होंने उनको हरा दिया और वो खुद राजा बन गए। For eight years after his coronation, coronation होता है जो आपको ताज मिलता है, ठीक है, मतलब आठ साल के बाद जो मतलब उनका जो कोरोनेशन हुआ, उसके आठ साल बाद Ashoka fought many wars and conquered many territories. Ashoka ने बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी और बहुत सारी टेरिटरीज को हराया। But the ambitious king was still not satisfied. लेकिन वो इतने ज्यादा एम्बिशियस थे, महत्वाकांक्षी थे कि वो अभी भी बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं हुए। There was one kingdom in the east of India that still refused to submit to him. East India में एक ऐसा किंगडम भी था जिन्होंने अभी भी अपने आप को सबमिट मतलब झुकना उन्होंने स्वीकार नहीं किया। This was the kingdom of Kalinga. ये किंगडम कौन सी थी? कलिंग जिसका नाम था, which covered the present day northern Andhra Pradesh, most of Odisha and a portion of Madhya Pradesh. मतलब कलिंग जो है वो पार्ट जो अब के इंडिया का नॉर्दर्न आंध्र प्रदेश है, कुछ हिस्सा ओडिशा का है और कुछ जो पोर्शन है वो मध्य प्रदेश का है, वो कलिंग पहले कलिंग नाम से जाना जाता था। तो क्या हुआ? Emperor Ashoka was determined to make Kalinga a part of his kingdom. अब एम्परर अशोका जो क्या थे, बहुत ज्यादा एम्बिशियस थे, उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा कि कैसे रिफ्यूज कर दिया किसी भी किंगडम ने खुद को सबमिट मतलब समर्पण करने से कैसे मना कर दिया। अशोका जो थे उन्होंने निश्चय किया कि वो अपनी कलिंगा को अपना एक पार्ट बनाएँगे अपने किंगडम का। So the king started a war against the neighbouring kingdom. Ashok ने क्या किया, अपनी पड़ोसी जो किंगडम थी कलिंग, उसके अगेंस्ट युद्ध छेड़ दिया। Leading the war efforts himself, और वो लीड खुद कर रहे थे इस वॉर को। The Kalinga war war was bloody and horrific. Kalinga का जो युद्ध था या जो लड़ाई थी वो बहुत ज्यादा ब्लडी यानी खून बहा उसमें बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा हॉरिफिक रही, भयानक रही। The people of Kalinga fought bravely. लोग जो थे कलिंग के वो बहुत ज्यादा बहादुरी से लड़े। But they were overpowered by Ashoka's large army. लेकिन वो उसके सामने नहीं टिक पाए, अशोका की इतनी बड़ी सेना के आगे वो नहीं टिक पाए। Kalinga was plundered and destroyed. Kalinga जो है वो पूरा लूट लिया गया। प्लंडर्ड मीन्स लूटेड, ओके, लूटना, और उसको नष्ट कर दिया गया। The edicts that survive says से जो एडिक्ट्स है ना, जो शिलालेख हैं, उन पर अभी भी लिखा हुआ है that as many as one lakh people were killed in the war, कि एक लाख लोग जो थे वो इस वॉर में मारे गए थे। When the war was finally ended, जब जो लड़ाई थी वो फाइनली एंड हुई, Ashoka looked around him and saw hundred of corpses on the battlefield. Ashok ने अपने चारों तरफ देखा और देखा कि सैकड़ों लाशें जो हैं वो बैटलफील्ड पर पड़ी हुई हैं। Where he is expected to feel happy about extending his empire further, जहाँ पर उसको खुश होना चाहिए था अशोका को कि हाँ उसका जो एम्पायर है वो आगे फैल गया है। He found himself feeling sad about the loss of life and property.
उसने पाया कि वो बहुत दुखी हो रहा है, जो लाइफ का लॉस हुआ है और जो प्रॉपर्टी का लॉस हुआ है उसकी वजह से। He swore to never wage another war again और तब उन्होंने कसम खाई कि वो आज के बाद कभी भी कोई लड़ाई नहीं लड़ेंगे। This realization led to Ashoka's conversion to Buddhism तो यही जो इंसिडेंट था ना उनकी लाइफ का, जिन्होंने अशोका का हार्ट चेंज कर दिया और वो क्या थे, इतने फियर्स किंग से क्या हो गया, उन्होंने बुद्धिज्म में एक बौद्ध भिक्षुक में कन्वर्ट हो गए। And he made it the state religion और उन्होंने अपने राज्य का धर्म भी इसी को ही बना दिया। ही बैंड हंटिंग आगे जो उन्होंने बुद्धिस्ट में कन्वर्ट हुए वो तो आगे उन्होंने और क्या क्या किया? ही बैन हंटिंग उन्होंने हंटिंग बंद करा दी बैन करा दी drew up a list of protected animal और किन किन एनिमल्स की सुरक्षा करनी है, उनकी एक लिस्ट बनवा दी एंड इवन अर्ज सब्जेक्ट्स और अपनी प्रजा से उन्होंने प्रार्थना करी या अर्ज किया to stop eating meat and turn vegetarian कि मीट खाना बंद करके वेजिटेरियन हो जाएँ वो सब। He visited several sites important to Buddhism as well और वो उन उन जगह पर भी गए जो बहुत धर्म से रिलेटेड थी, ठीक है, और इम्पोर्टेंट थी, महत्वपूर्ण थी। On visiting Lumbini the birth place of Gautam Buddha जब वो लुम्बिनी गए गौतम बुद्धा के बर्थ प्लेस जहाँ पर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था लुम्बिनी में, Ashoka erected a pillar with an inscription Ashoka ने एक जो है पिलर बनवाया और उस पर खुदवाया, उस पर क्या लिखा था? That the village was exempted from paying tax की अब ये टैक्स पेइंग से बाहर है ये वाला विलेज आगे क्या हुआ? ट्रू टू हिज वर्ड अपने शब्दों पर वो कायम रहे। Ashoka dedicated the rest of his life to popularising Buddhism Ashoka ने अपनी जितना भी ज़िंदगी थी, वो बुद्धिज्म का प्रचार करने में ही बिता दी। Today almost seventy percent of all Sri Lankans practice a branch of Buddhism आज श्रीलंका में सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा जो लोग हैं ना, वो बुद्धिज्म को ही फॉलो करते हैं मतलब बुद्धिज्म का एक ब्रांच को फॉलो करते हैं। And 400 to 500 million people around the world follow Buddhism और 400 से 500 मिलियन पीपल जो है वो पूरे वर्ल्ड में बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं। A living proof of emperor Ashoka's change of heart जो कि एक लिविंग प्रूफ है अशोका एम्परर अशोका के चेंज ऑफ़ हार्ट का। तो जो चैप्टर में कहना चाह रहे हैं कि जो लड़ाई झगड़ा है, इससे कुछ नहीं मिलता है।
वॉर से कभी किसी को कुछ भी नहीं मिला है। Means darkness can not drive out darkness, only light can do that. Means darkness से यानी अंधेरे से अंधेरा नहीं हटाया जा सकता, सिर्फ लाइट है उसी से ही अंधेरा हट सकता है। So that's all for today. आपका चैप्टर यहीं पर फिनिश हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स पढ़ेंगे हम लोग। Thank you.